सब्स्क्राइब कीजिए मार्ग क्यूटोरियल यूट्यूब चानल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आप मिल सके हमारे लेटेस्ट विडियोस सबसे पहले सेल चालान क्रियेट करते हैं और उस चालान को सेल बिल में लोड करने का प्रोसेस देखते हैं जिसके लिए ट्रांजाक्शन मेन्यू से सेल फिर होल सेल चालान पर एंटर करेंगे तो सेल चालान एंटरी की ये विंडो ओपन होगी जहां डेट फिल्ड में डेट एंटर करेंगे जिस डेट पर सेल चालान क्रियेट करना चाहते हैं देन एंटर करेंगे तो ledgers window open होगी यहां से वो customer select करेंगे जिसके लिए sale चालान create कर रहे हैं Suppose अहूजा medicine center पर click करते हैं तो आप again इस sale चालान window में switch होंगे यहां आप देख सकते हैं चालान number software ने default create कर दिया है अब जब तक items window open नहीं होती enter press करते जाएंगे तो अब इस items window से वो items select कर लेंगे जिन items के लिए आप चालान create करना चाहते हैं Like items window से item लेते हैं enter करेंगे Then यहां quantity लेते हैं and enter press करेंगे इस तरहां से as per the requirement more items लेना चाहते होंगे चालान में तो ले लेंगे Then end key press करेंगे sale चालान को save करने के लिए तो save changes की यह window open होगी अब yes पर click करेंगे Then यह small window open होगी अगर आप print out लेना चाहते होंगे तो P key press करेंगे और print preview देखने के लिए F key press करेंगे नहीं तो escape key press करते हुए main window पर आ जाएंगे इस तरहां से आप sale चालान create कर सकते हैं तो अब इस sale चालान को bill में convert करते हैं जिससे इसकी entry account में post हो सके तो अब हम same party का sale bill create कर लेंगे जिसके लिए transaction menu से sale then bill पर click करेंगे तो sales entry की यह window open होगी जहां date field में date enter करेंगे then enter करेंगे and ledgers window से ahooja medicine center ledger पर click करेंगे तो again sale bill window में switch कर जाएंगे अब enter करते हैं तो यह pending चालान की window open होगी जिसमें आपको वो चालान या जो भी चालान आपने create किये होंगे शो होंगे तो अब जैसे की हमने यह चालान create किया था अब इसको bill में load करने के लिए select button पर click करेंगे then select चालान's window open होगी spacebar key से चालान को select करेंगे and enter करेंगे then चालान loading की यह window open होगी enter करते हैं तो आप देख सकते हैं pending चालान bill में load हो गया है अब tab key या end key से bill को save करते हैं अब save changes की यह window open होगी yes button पर click करेंगे changes save करने के लिए तो इस तरह से आप चालान को bill में load means convert कर सकते हैं so friends वीडियो में दिखाए गए इन simple steps को follow करके आप mark ERP software में sales चालान create कर सकते हैं and उसको bill में convert कर सकते हैं thanks for watching